हलो एवरिबरन आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ तीखा, खटा और बहुते ज़्यादा टेस्टी मोटी लाल मिर्च का भरवा आचार जिसे देखते ही सभी के मुँँ में पानी आ जाए और इस आचार को आप मिंटों में बना कर तयार कर सकते हो और इसका आनंदा आप स लाल बर तक उठा सकते हो तो चलिए फ्रेंस बिना देर किये ये रेसीपी बनाना सुरू करते हैं आचार का टेक्चर तो आपने देख ही लिया होगा कि कितना अच्छा आचार बन कर तयार हुआ है यह आचार बनाने के लिए सबसे पहले मेने यहां पर ली है 500 ग्राम मोटी वाली लाल मिर्च तो फ्रेंस यहां पर मैंने मार्केट से एकड़म अच्छी और ताजा क्वालिटी की मोटी लाल मिर्च खरीद के लाई हूँ यह लाल मिर्च मैंने यहां पर मीडियम साइज की लिए है नाही जादा चोटी है और नाही जादा लंबी इस मिर्च को मैंने अच्छे से पानी से धोके और 3-4 गंठे के लिए मैंने धूप में सुखाने के लिए रख दिया था और इसे कपड़े से पोच कर लिया है इसमें बिल्कुल भी नमी नहीं है मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 3-4 चम्मच सौफ लिया है एक चम्मच मेंने यहाँ पर लिया है काली मेर्च एक चम्मच मेंने यहाँ पर लिया है अजवाइन एक चम्मच लिया है जीरा और साथ ही में मैंने लिया है यहाँ पर दाना मेथी तो फ्रेंड्स हम अगली प्रोसेस सुरू करेंगे तो सबसे पहले हम मसालों को रोष्ट करेंगे तो पैन के अंदर में ने डाल दिया है सौफ को साती में मैं इसमें जीरा डाल देती हूँ और अब मैं इसमें दाना मेथी को एड़ कर देती हूँ और अब हम इसमें डालेंगे अजवाइन और जो काली मिर्च है जो कि हमारे आज़ार को और भी तीखा और चटपटा बनाएगी उसे डालके और सबी मसालों को हम अच्छे से लो मीडियम फ्लेम पर रोश्ट कर लेंगे तो ये देखे सबी मसाले मैंने अच्छे से रोश्ट कर लिया है और अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे ताकि मसाले अच्छे से ठंडे हो जाएं और फ्रेंट्स मसालों को मैंने यहां पर प्लेट में इस तरीके से फैला के और रख दिया है ताकि अच्छे से ठंडे हो जाएंगे उसी पैन के अंदर में डाल रही हूँ एक कटोरी भर के सरसो का ओयल सार्सो के ऐल में आचार बनाया जाए तो आचार बहुती ज़्यदा टेस्टी बनाया जाता है तो आप वैसे तो आपने मनपसंद ऐल में इसे बना कर तयार कर सकते हो ऐल यहांपर 20,000 गरम हो गया है और अब मैंने इदर लिया है एक मिक्सर जार तो मिक्सर जार के अंदर जो रोश्टेड मसाले थे उसे डाल के और अब हम इसे दरदरा होने तक पीस लेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं कुछ और मसाले अड़ कर रही हूँ तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक से डेड़ चमच काली वाली राई ली है यानि की सरसो साथी में मैंने यहाँ पर ली है एक चमच पीली राई और साथी में अब मैं इसमे अड़ कर रही हूँ एक चमच भर के नमक क्योंकि अचार में नमक बहुती अच्छी मात्रा में डाला जाता है तब यह आचार का टेस्ट अच्छा आता है तो ये देखे सबी मसालों को मैंने यहाँ पर दरदरा होने तक पीस कर तयार कर लिया है अब मसाले को हम यहाँ पर एक बाउल में निकाल लेंगे और मैं इसमें डाल रही हूँ अब एक चमच भर के कलोंजी कलोंजी को हम नाही रोष्ट करेंगे और नाही से पीसेंगे तो मैंने उपर से इसे एड़ किया है और साथ ही में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक से डेड़ चमच काला नमक और आप चमच मैंने यहाँ पर लिया है हल्दी पावडर और हाप चम्मची में यहाँ पर डाल रही हूँ हींग तो सभी मसाले मैंने ले लिये हैं और अब हम इसे चम्मच की साइता से अच्छे से मिक्स कर लेंगे आचार को यहाँ पर खटा बनाने के लिए मैंने दोले मन का रस लिया है उसे निकाल के और मसालों में डाल दिया है और अब मैंने यहाँ पर डाल रही हूँ दो चम्मच भर के सरसो का ओयल जिस ओयल को हमने गरम किया था वहाँ ओयल अच्छे से ठंडा हो गया है तो उसी ओयल को मेहाँ पर दो चमच भर के मसाले में डाल रही हूँ और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तो ये देखिए मसाला हमारा यहाँ पर अच्छे से हलका सा गीला सा हो गया है ताकि इसके स्टेपिंग भरने में हमें आसानी हो अब इदर ओयल अच्छे से थंड़ा हो गया है अब ओयल को मैं यहाँ पर वापस उसी काटोरी के अंदर निकाल लेती हूँ तो ये देखिए यहाँ पर मैंने उस ओयल को साइड में रख दिया है और अब हम यहाँ पर लेंगे मिर्च को तो इस तरीके से हम यहाँ पर मिर्च का डंठल हटाएंगे डंठल हटाके और अब हम मिर्च को कट करेंगे तो friends आप यहाँ पर इसके उपर वाले हिस्से से भी कट कर सकते हो लेकिन मैं मिर्च को यहाँ पर लंबाई सेप में कट कर रही हूँ तो मैंने जो उपपर वाला पाठ है उसे इस तरीके से चीरा लगा के कट किया है नीचे से हम इसको कट नहीं करेंगे नहीं तो मिर्च हमारी दो भाग में डिवाइड हो जाएगी अउली हमें उपपर से ही चीरा लगाना है और इस तरीके से अब मैं नाइब की साइटा से हलके हलके हाथ उसे इसके अंदर का जो बीज है उसे इस तरीके से निकाल लेंगे तो बीज को भी हम यहाँ पर मसाले के अंदर मिक्स करेंगे तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल के और रख लूँगी तो यह देखें यहाँ पर मैंने इस तरीके से धीरे-धीरे करके और चाकू की साहिता से इसके बीज को निकाल लिया है तो मिर्ची को मैंने यहाँ पर अच्छे से किलीन कर लिया है अंदर से अब मैं यहाँ पर दूसरी मिर्च को लेके और फिर से दिखाती हूँ तो यह देखें मैंने इसका डंटल हाटा दिया है और उपर से इसे हलका सा चीरा लगाया और ये देखे ये अच्छे से कट हो जाती है और धीरे धीरे करके और चाकू की साहिता से हम इसके बीच निकाल लेंगे तो ये देखे फ्रेंट्स यहाँ पर ये बहुत ये आसानी से बीच निकल जाते हैं आप यहाँ पर चम्मच की साहिता से भी निकाल सकते हो जो चम्मच का पीछला वाला हिस्सा होता है उससे भी आसानी से निकल जाते हैं तो फ्रेंट्स अब मैं सैम इसी तरीके से सभी मिर्च को कट कर गे और इसके बीच निकाल लूँगी तो यह देखिए यहाँ पर मैंने सभी मिर्च अच्छे से कट कर ली है और सभी बीच मैंने निकाल गे और प्लेट में अलग से रख लिया है तो आपको मैं दिखाती हूँ इसमें से इतने सारे बीच निकले हैं तो यह बीच मैंने प्लेट में निकाल लिया है अब हम यहाँ पर मिर्च को करेंगे साइड में और मसाला लेंगे और मसाले के अंदर जो कि हमने मिर्च में से बीच निकाले हैं उसे डाल देंगे और इसे भी मसाले के अंदर अच्छे से मिक्स कर देंगे ये मसाले के अंदर डालने से बीज मसाले के अंदर डालने से मसाले का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है और हमारा आचार का टेस्ट तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है तो फ्रेंट्स मैंने यहाँ पर फाइनली सारे मसाले अच्छे से रेडी कर लिये है अब हम यहाँ पर एक एक मिर्च को उठाएंगे और मैं यहाँ पर हाथ की साहिता से मसाले को यहाँ पर मिर्च में अच्छे से भर रही हूँ क्योंकि फ्रेंड्स हाथ की साहिता से अच्छे से भर जाते हैं और दबाने में भी आसानी होती है मसाले को इस तरीके से प्रेस करने में भी कोई दिक्कत नहीं आती आप यहाँ पर चम्मच की साहिता से भी भर सकते हो लेकिन यह देखे मैंने यहाँ पर अंगुली से अच्छे से दबा दबा के और इसके अंदर मसाला भर दिया है ताकि मसाला हमारा बाहर ना निकले और बहुत ही अच्छी तरीके से में इसे प्रेस करते हुए मिर्च के अंदर भर दिया है तो यह देखे यहाँ पर मैं अब दूसरी मिर्च के अंदर भी भर रही हूँ तो इसी तरीके से हमें यहाँ पर सभी मिर्च के अंदर मसाला भर लेना है तो फ्रेंड्स यह देखे आप देखी पा रहे होंगे हाथ की साहिता से मेरे को थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगा तो मैंने हाथ की साहिता से भर लिया है कि कितनी अच्छी यहाँ पर मसाले के स्टेफिंग मैंने मिर्च के अंदर भर दी है और अब हम यहाँ पर लेंगे ओल को जो कि हमने गरम करके और ठंडा कर लिया है और फ्रेंड्स जिसमें मैं आचार डालूँगी वो काच का जार लिया है इसको भी मैंने जब मिर्च को सुखाया था दूप में तब इसे भी गरम पाने से धोके और 3-4 गंठे के लिए मिर्च के साथ में जार को भी मैंने दूप में सुखा लिया था क्योंकि जार के अंदर भी बिलकुल भी नमी नहीं होनी चाहिए नहीं तो हमारा आचार खराब हो सकता है अब मैंने यहाँ पर एक-एक मिर्च को उठाया है और ओयल के अंदर इसे डिप किया है मिर्ची के उपर अच्छे से ओयल कोट कर लिया है और जो एक्ष्ट्राइवल था उसे इस तरीके से निकाल देंगे और अब हम यहाँ पर जार के अंदर एक-एक मिर्च को ओयल के अंदर डिप करके और यहाँ पर जार में भरते जाएंगे तो यह लीजे फ्रेंड्स यहाँ पर मैं एक-एक मिर्च को उठा के और इस तरीके से डिप करके और जार में भरती जा रही हूँ और यह बहुत ही अच्छे से डिबी हो गया है और आप देखी पा रहे होंगे कि मसाला बिल्कुल भार नहीं निकला है क्योंकि मैंने मसाले को अच्छे से दबा दबा कि इसके अंदर भरा था तो यह लीजे, यहाँ पर मैंने सारी मिर्च को अच्छे से इसके अंदर भर लिया है फ्रेंट्स एक से दो मिर्च यहां पर भरी हुई बच गई है जिसे मैं यहां पर दूसरे बरतन में डालूंगी क्योंकि यह जार चोटा था तो पूरी मिर्च यहां पर आई नहीं तो जितनी मिर्च यहाँ पर जार के अंदर आई है उतनी मिर्च मैंने इसमें डाल दी है और उपर से जो ओयल था उसे मैंने इसके अंदर डाल दिया है तो फ्रेंट्स यहाँ पर मैं इस आचार में थोड़ा कमी ओयल डाल रही हूँ अगर आप इसे लंबे समय तक रखना चाते हो तो यहाँ पर मिर्च के उपर तक इसमें आप ओल गरम करके और उसे ठंडा करके डाल लीजिए अचार बिल्कुल भी खराब नहीं होगा लेकिन हम इसे कुछ ही दिनों में खतम कर देंगे याने कि 15-20 दिन में तो हमें यहाँ पर जदा ओल डालने के आउशकता नहीं है अब इसे हम 2-3 दिन के लिए धूप में रख देंगे और यहाँ चार खाने के लिए तैयार हो जाएगा